नमस्कार, मैं Sandeep Nokhwal the public में आप सभी का स्वागत करता हूं। कर्नाटका के अंदर भाजपा सरकार लगातार फेल होती जा रही है। हालांकि बड़े दावे किए गए थे कि भाजपा नेताओं के द्वारा कि मोदी जी की रैलियां हो गई, अमित शाह के रोड शो हो गए, तो भाजपा यहां पर बड़े मार्जिन के साथ जीत तय की गई। हालांकि भाजपा नेता यह भी दावा किए जा रहे हैं कि हमारी सरकार चल रही है कर्नाटका के अंदर, तो हम कैसे हार सकते हैं, हम फिर से जीत हासिल करेंगे। लेकिन जनता का मूड तो कुछ और ही है। कर्नाटका की बात की जाए तो जनता का मूड बिल्कुल बिफर चुका है। जनता के मूड की बात की जाए तो जनता काफी नाराज है भाजपा सरकार के कार्यों से या भाजपा सरकार के मुख्यमंत्री से। आपको मैं नतीजे बताना चाहूंगा कि सर्वे में कितने लोग खुश हैं आखिर मौजूदा सरकार से। तैयारियां जोर शोर से चल रही है और मुकाबला कांग्रेस और बीजेपी के बीच माना जा रहा है। अगर बात की जाए तो यहाँ पर ओपिनियन पोल के अंदर लोगों से सवाल किया गया, क्या बीजेपी के मुख्यमंत्री या बोम्मई सरकार से लोग कितने खुश हैं, कितने नाराज हैं। कर्नाटका के अंदर फिलहाल मौजूदा सीएम है बोम्मई, और इस सवाल पर उनतीस फीसदी लोग ने कहा कि बोम्मई सरकार अच्छी है या बोम्मई सरकार से वो खुश है। उन्नीस फीसदी लोगों ने कहा कि काम औसत है, वो कुछ नहीं कहना चाहेंगे। बावन प्रतिशत लोगों ने कहा कि बोम्मई सरकार ने काम सही नहीं किया है। यानी टोटली मिलाकर सत्तर परसेंट लोग ऐसे हैं जो बोम्मई सरकार के खिलाफ है या बोम्मई सरकार से खुश नहीं है, उनके कामों से खुश नहीं है। अगर सत्तर परसेंट लोगों का साठ परसेंट भी वोट शेयर में बढ़ता है तो पूर्ण बहुमत से सरकार यहाँ पर कांग्रेस बना सकती है। आपको बता दें कि राज्य सरकार का कामकाज को लेकर ये बावन फीसदी लोग बिल्कुल पूरी तरह से खराबा बता रहे हैं और बावन फीसदी लोगों के आधार पर सीएम की पहली पसंद जब पूछा गया तो इकतीस फीसदी लोगों ने बसवराज बोम्मई को सीएम चेहरा बताया। वहीं पूर्व सीएम सिद्धारमैया को इकतालीस प्रतिशत लोगों ने पसंद किया जो कांग्रेस से है। कुमार स्वामी को बयालीस फीसदी, बाईस फीसदी, डी के शिवकुमार को तीन फीसदी, अन्य को तीन फीसदी पसंद किया गया। यानी सीएम के तौर पर लोगों की पसंद सिद्धारमैया है। बता दें कि राज्य में विधानसभा चुनाव दस मई को होने जा रहे हैं, तेरह मई को इसका नतीजा आ जाएगा और बीजेपी सत्ता में वापस करती है करती है या कांग्रेस उत्थान करती है, कांग्रेस सत्ता में वापसी करती है, ये तो नतीजे आपको तेरह मई को ही पता चल पाएगा। लेकिन कांग्रेस की मजबूती देखी जा सकती है, लोगों के बीच का जो गुस्सा है मौजूदा सरकार पर या भाजपा सरकार पर, वो देखा जा सकता है। इसी बीच नतीजे यही कहते हैं कि कर्नाटका के अंदर ओपन एंड पोल के अंदर दो सौ पच्चीस सीटें कर्नाटका के अंदर है और इनमें से कांग्रेस पार्टी की मिनिमम से मिनिमम जो क्राइटेरिया रखा गया है वो सौ सीटों का है। भाजपा की जो क्राइटेरिया रखा गया है वो अस्सी सीटों का है, यानी एक बीस सीटों का गैप देख सकते हैं कांग्रेस और बीजेपी के बीच। अगर हार जीत होती है तो कांग्रेस पार्टी लगभग बीस प्लस सीटों से जीत सकती है। इसको लेकर आपका क्या अनुमान है, आप क्या सोचते हैं, आप लिख सकते हैं वीडियो के कमेंट सेक्शन में। जुड़े रहिएगा the public के साथ। जय हिंद।